Everyone, welcome to all Naveen Dahiya YouTube channel. CRSU की तरफ से एक नोटिफिकेशन आया है आपके एग्ज़ाम्स को लेकर। जितने भी बीएड कॉलेजेस हैं, एनसीटी और आरसीआई से एफिलिएटेड कॉलेज, बीएड जनरल और स्पेशल एजुकेशन दोनों के लिए नोटिफिकेशन है। तो जो नोटिफिकेशन आया है वो आपके एग्ज़ाम्स को लेकर है। आपके जो एग्ज़ाम्स होंगे वो ऑनलाइन कंडक्ट कराए जाएंगे 2019 to 20 due to Covid nineteen. Covid nineteen की वजह से आपके एग्ज़ाम्स ऑनलाइन ही होंगे। ऑफलाइन का यहाँ पर कोई जिक्र नहीं है कि आपको चॉइस दी जाएगी या फिर दोनों मोड में एग्ज़ाम्स होंगे। यहाँ पर सिर्फ ऑनलाइन की बात की जा रही है, तो आपके एग्ज़ाम्स ऑनलाइन ही होंगे। उसके बाद यहाँ पर बताया गया है कि जो कॉलेजेस हैं वो अपने स्टूडेंट्स को बताएंगे, उनको समझाएंगे कि आपको ऑनलाइन एग्ज़ाम से कैसे देना है, इंस्ट्रक्शंस आपको दी जाएंगी कॉलेज की तरफ से। उसके बाद थर्ड जो पॉइंट है यहाँ पर बताया गया है जो आपके क्वेश्चंस पेपर होगा उसमें ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस आएंगे, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस होंगे आपके, जिसमें एक क्वेश्चंस का एक ही मार्क्स आपको दिया जाएगा। ठीक है, टोटल नंबर जो भी आपका होगा, जो भी आपका पेपर पैटर्न बनने वाला है वो बात की बात है कि कितने मार्क्स आपके होंगे, कितने का पेपर आपका होगा, एटी का होगा, हंड्रेड का होगा, क्या कुछ होगा। तो यहाँ पर बताया गया फॉर एग्जांपल्स, अगर आपके 80 क्वेश्चंस आएंगे तो वो 80 मार्क्स के होंगे, अगर 40 क्वेश्चंस आएंगे तो वो 40 मार्क्स के होंगे, 70 क्वेश्चंस आएंगे तो वो 70 मार्क्स के होंगे। ठीक है, उसके बाद यहाँ पर बताया गया है कि जो क्वेश्चंस पेपर रहने वाला एमसीक्यू बेस्ड ही रहेगा। तो जो क्वेश्चंस पेपर होंगे वो एमसीक्यू क्वेश्चन एमसीक्यू बेस्ड होंगे आपके क्वेश्चंस, और जो पेपर पैटर्न रहेगा या फिर जो सिलेबस से पेपर सेट आपका किया जाएगा वो तीन डिफरेंट लेवल होंगे आपके। इजी लेवल होगा, मॉडरेट लेवल होगा और आपका होगा डिफ़िकल्ट लेवल। ठीक है, थर्टी थ्री परसेंट आपका इजी होगा, आसान, बहुत ज़्यादा इजी क्वेश्चंस आपके होंगे। थर्टी फोर परसेंट आपका होगा मॉडरेट, ना थोड़ा सा मुश्किल ना थोड़ा सा आसान। उसके बाद लास्ट होगा डिफ़िकल्ट क्वेश्चंस, बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्ट क्वेश्चंस आपके आएंगे। अगर आपका कॉन्सेप्ट क्लियर है तो इजीली आप उसका आंसर दे सकते हो। तो ये पेपर सेट होगा आपका इस तरीके से। उसके बाद टाइम दिया हुआ है कि कैसे आपको टाइम मिलेगा क्वेश्चंस करने के लिए। 45 सेकंड आपको मिलेंगी। अगर 80 क्वेश्चंस आपके आते हैं तो 60 मिनट आपकी होंगी। अगर 40 क्वेश्चंस आपके आते हैं तो 30 मिनट होगी। 70 क्वेश्चंस अगर आते हैं तो आपके लिए 53 मिनट्स इस तरीके से सेट होंगी। ठीक है, उसके बाद यहाँ पर बताया गया है कि आपके जो क्वेश्चंस आएंगे, अगर आपने क्वेश्चंस मान लीजिए आपको कोई क्वेश्चंस नहीं आता, फर्स्ट क्वेश्चन आपको सपोज कर ले कर लीजिए नहीं आता, आप सेकंड क्वेश्चंस पे जाना चाहते हैं, आप सेकंड पर चले गए तो आप दोबारा से फर्स्ट पर नहीं आ सकते। जो क्वेश्चंस आपके स्क्रीन पर दिखाया जा रहा है आपको अटैम्प्ट करना है। अगर आपको तुक्का भी लगाना है तो उसी टाइम पर लगाना है, दोबारा आप उस क्वेश्चंस पर नहीं आओगे, जो आपको करना है वो उसी टाइम पर करना है। ठीक है, ज़्यादा टाइम आपको नहीं लेना है, ये बताया गया है। Then उसके बाद है।
रिजल्ट के बारे में बताया गया है कि आपका रिजल्ट कैसे देना है। अगर ज़्यादा हाई जा रहा है या फिर ज़्यादा लो जा रहा है तो वो भी देखा जाएगा, उसके अकॉर्डिंग आपका रिजल्ट अनाउंस किया जाएगा। Then जो पेपर पैटर्न होने वाला है वो सेम रहेगा रीअपियर के लिए और जो रेगुलर स्टूडेंट्स हैं उनके लिए। Second semester and first year students के लिए जो एनसीटी और आरसीआई द्वारा अप्रूव्ड कॉलेजेस हैं, जो जनरल स्टूडेंट्स जो बीएड कर रहे हैं या फिर जो स्पेशल एजुकेशन से अपनी बीएड कर रहे हैं उनके लिए है ये। सभी के लिए पेपर पैटर्न सेम रहने वाला है और ये अभी के लिए, ठीक है। फर्स्ट ईयर के एग्ज़ाम्स होंगे, ऑफिशियली नहीं कहा गया है, लेकिन अगर होंगे क्योंकि रीअपियर के भी होने हैं साथ में, तो आपके लिए भी पैटर्न सेम रहने वाला है फर्स्ट ईयर के लिए, ठीक है। और फाइनल ईयर स्टूडेंट्स के तो ले, के लिए तो है ही। उसके बाद बताया गया है स्टूडेंट्स के लिए एक मॉक टेस्ट रखा जाएगा। अगर कोई स्टूडेंट्स ये दिक्कत मान रहा है कि पता नहीं हमारे एग्ज़ाम्स कैसे होंगे, एमसीक्यू क्वेश्चंस कैसे होंगे, हमने तो तैयारी ही नहीं की एमसीक्यू क्वेश्चंस की, तो आपके लिए एक टेस्ट रखा जाएगा, उसके अकॉर्डिंग आपको अपना पेपर देना, ठीक है। एग्ज़ाम से पहले आपका ये मॉक टेस्ट हो जाएगा, ठीक है, ओके। और जो ये पैटर्न दिया हुआ है, provisional are approved for one time due to COVID nineteen situations, सिर्फ अभी के लिए है ये जो पेपर पैटर्न आया हुआ है एमसीक्यू क्वेश्चंस के लिए, सिर्फ अभी होंगे, आगे चलकर वही पेपर पैटर्न होने वाला है फाइव क्वेश्चंस का, थ्योरेटिकल आपके पेपर होंगे, ठीक है, सब्जेक्टिव टाइप। Then उसके बाद आपके पेपर के बारे में बताया हुआ है कि आपके एग्जाम्स कब से स्टार्ट होंगे। 20 अक्टूबर टेंटेटिव आप मान के चल सकते हो कि 20 अक्टूबर के करीब आपके एग्ज़ाम्स हो जाएंगे। अभी तक तो इन्फॉर्मेशन आई थी कि 10 के करीब होंगे और या फिर 10 के बाद, लेकिन एक नोटिफिकेशन आया हुआ है फर्स्ट ईयर के प्रैक्टिकल को लेकर, इसीलिए ये 20 तारीख यहाँ पर रखी हुई है। 19 तारीख तक आपके प्रैक्टिकल्स होंगे बीएड के फर्स्ट ईयर के और सेकेंड ईयर के, ठीक है। इसीलिए ये जो टेंटेटिव डेट शीट रखी गई है कि 20 के बाद होंगे आपके पेपर, वो इसीलिए रखी गई है। जो दूसरा नोटिफिकेशन है वो मैं दिखा देती हूँ एक बार आपको। ये यूनिवर्सिटी की तरफ से मेल आया हुआ है, जितने भी बीएड कॉलेजेस हैं उनके पास ये मेल आया हुआ है। और मेल ये इसलिए है आपके प्रैक्टिकल्स को लेकर ही है कि आपके एग्ज़ाम्स, जो आपके प्रैक्टिकल एग्ज़ाम्स हैं वो 19 तक रहने वाले हैं फर्स्ट ईयर स्टूडेंट्स के लिए और सेकेंड ईयर स्टूडेंट्स के लिए, रेगुलर स्टूडेंट्स के लिए, ठीक है। तो 19 तक आपके प्रैक्टिकल चलेंगे, उसके बाद आपके एग्ज़ाम्स होंगे, ठीक है। अभी कंफर्म हो गया है कि 20 से पहले आपके एग्ज़ाम्स नहीं हैं। तो यही एक नोटिफिकेशन आपके साथ शेयर करनी थी। कैसे लगी आपको नोटिफिकेशन? फर्स्ट ईयर स्टूडेंट्स के साथ ज़रूर शेयर करें, सेकंड ईयर के भी, सेकंड ईयर स्टूडेंट्स के साथ भी शेयर करें। आपका जो बीएड ग्रुप है सभी ग्रुप में आप इसको शेयर कर सकते हो ताकि सभी को इन्फॉर्मेशन मिले। और फर्स्ट ईयर के भी एग्ज़ाम्स होंगे, रीअपियर के तो होंगे ही, वैसे भी होने के चांसेस हैं जहाँ तक मुझे इन्फॉर्मेशन मिली है, ठीक है। तो अपनी तैयारी रखिएगा, एमसीक्यू क्वेश्चंस होंगे, थ्योरेटिकल क्वेश्चंस सबके बार नहीं आएंगे, एनी फाइव क्वेश्चंस आपको नहीं करने हैं, वो अदर कोर्सेज के लिए था। ऑनलाइन आपके एग्जाम्स होंगे, ऑफलाइन का कोई जिक्र नहीं है। आपके जो प्रैक्टिकल होने हैं सेकेंड ईयर के आपके ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों मोड में होंगे, लेकिन जो फ़र्स्ट ईयर स्टूडेंट्स के practical होने हैं वो ऑनलाइन होंगे। ठीक है, यही नोटिफिकेशन आपके साथ शेयर करनी थी, जो इन्फॉर्मेशन मुझे मिली है वो आपके साथ शेयर करनी थी। ठीक है, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। नेक्स्ट जो वीडियो आएगी एमसीक्यू क्वेश्चंस बनाने की कोशिश करूँगी, क्लासेस होंगी आपकी। ठीक है, थैंक यू.